शेक्सपियर ने एक बार कहा था कि नाम में क्या रखा है, हालांकि उस लाइन के नीचे उन्होंने अपना नाम भी लिख दिया था, इसलिए आज हमें पता चल पाया कि ये नाम वाली लाइंस शेक्सपियर ने लिखी थी। Brahmastra के टीजर मोशन का रिव्यू में हम बात करेंगे फिल्म के कैरेक्टर्स के नामों पर और जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे इन नामों में फिल्म की कहानी छुपी हो सकती है। चर्चा करेंगे Brahmastra के Motion poster और कैरेक्टर्स के नाम पर। पिछले एक डेढ़ साल में कोरोना के कारण अनेकों फिल्में जो बड़े स्क्रीन पर रिलीज होने वाली थी उन्हें विवश होकर छोटे स्क्रीन यानी ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर रिलीज करना पड़ा। बहुत सी फिल्में जिनके प्रोड्यूसर्स की जेब में ज्यादा पैसा था, जो फिल्म को कुछ समय तक रोकने में सक्षम थे, उन्होंने फिल्म एक समय तक रोके रखा और थिएटर के खुलने का इंतजार करते रहे, क्योंकि उन्हें लगता था कि उनकी फिल्म का असली मजा थिएटर में ही आ सकता है, ओटीटी पर नहीं। इनमें कुछ फिल्में थी बेल बॉटम और सूर्यवंशी, लेकिन इन सब के बीच एक फिल्म ऐसी भी थी जिसकी चर्चा हम 2017 यानी पिछले चार साल से सुनते आ रहे थे, लेकिन फिल्म के बारे में हल्का सा भी क्लू हाथ नहीं लग रहा था कि इसकी शूटिंग कब हो रही है, फिल्म का प्लॉट क्या है, रिलीज कब हो रही है। और कोरोना काल में कई बार इसके रिलीज डेट की चर्चाएं सुनते रहे, लेकिन Karan Johar फिल्म को लेकर एकदम स्पष्ट दिखे कि यह फिल्म रिलीज होगी तो सिर्फ थिएटर में। और जब इस फिल्म की पहली झलक अब देखने को मिली है तो सच में ऐसा प्रतीत हो रहा है कि यह फिल्म थिएटर में ही रिलीज होनी चाहिए। फिल्म का नाम है ब्रह्मा प्लस अस्त्र इक्वल टू ब्रह्मा का अस्त्र मींस Brahmastra, या जैसे हम सब बोलते हैं Brahmastra. तो हम जिस नाम पर इतना डिस्कस कर रहे हैं, एक्चुअली इस फिल्म का नाम पहले ये था ही नहीं। एक्चुअली फिल्म का नाम रखा गया था ड्रैगन, बट आगे चलकर इसे ड्रैगन से बदलकर Brahmastra कर दिया गया। ये ऐसी पहली फिल्म होगी जिसको पहले से ही तीन पार्ट्स में रिलीज करने का प्लान होगा, यानी इस फिल्म के तीन पार्ट्स होंगे। ऐसे तो Bollywood में कई ऐसी फिल्में हैं जिनके तीन पार्ट्स बने हैं या उससे ज्यादा भी बने हैं, जैसे गोलमाल सीरीज, हाउसफुल सीरीज और गैंग्स ऑफ वासेपुर एक ऐसी फिल्म है जिसके पहले से प्लान करके दो पार्ट्स बनाए गए थे, लेकिन Brahmastra के तीन पार्ट्स बनाए गए हैं। इस पहले Motion poster में Ranbir Kapoor को इंट्रोड्यूस कराया गया है, जहां एनवायरनमेंट आदिकाल का लग रहा है, लेकिन उनके कपड़े आज के समय के हैं, हाथ में त्रिशूल है। तो यहीं पर एक चीज क्लियर हो जाती है कि यह एक टाइम ट्रेवल फिल्म होगी। खैर, मैं थोड़ा सा आपको प्लॉट के बारे में बता दूं कि यह कहानी दो समय की होगी, एक आज की और एक होगी तीन हजार साल पहले की, यानी महाभारत से ठीक पहले की। प्रेजेंट में Ranbir Kapoor के पास कुछ सुपर पावर्स होते हैं, फिर वो तीन हजार साल पहले के युग में जाते हैं सीखने के लिए कि Brahmastra कैसे चलाया जाता है, ताकि उसका प्रयोग वो आज के युग में कर सके। फिल्म के कुछ पार्ट्स में फ्यूचर के सीन्स भी देखने को मिल सकते हैं। फिल्म में कैरेक्टर्स के नाम पर भी चर्चा की जा सकती है और नाम में उनका कैरेक्टर ढूंढा जा सकता है।
फिल्म में Amitabh Bachchan का नाम है अरविंद चतुर्वेदी। अब जैसे कि मैंने बताया कि ये फिल्म दो युगों की कहानी होगी, यानी करीब 3000 साल पहले की और आज की। और जैसे कि Ranbir Kapoor प्रेजेंट में भी होते हैं और 3000 साल पहले के युग में भी जाते हैं, तो Amitabh Bachchan के नाम से प्रतीत होता है कि ये आज के युग में होंगे क्योंकि उनका नाम अरविंद ही है। लेकिन अगर फिल्म का एक बड़ा पार्ट पास्ट में है और Ranbir Kapoor के सीन्स वहां भी हैं, तो जाहिर सी बात है उन सारे सीन्स में वो अकेले नहीं होंगे। यानी ये अनुमानित है कि Amitabh Bachchan और बाकी के कैरेक्टर्स प्रेजेंट युग में भी दिखेंगे और ये पुराने वाले युग में भी नजर आएंगे और वहां ये किसी ना किसी भगवान आदि के रूप में दिखेंगे। अब अरविंद के नाम को खंगालें तो अरविंद का अर्थ होता है कमल, और भगवान विष्णु कमल पर विराजमान रहते थे। और कुछ जगह ये मेंशन है कि Amitabh Bachchan भगवान विष्णु के किरदार में दिखेंगे। तो हो सकता है प्रेजेंट में उनका नाम अरविंद इसलिए रखा गया हो क्योंकि आदिकाल में वो भगवान विष्णु रहे होंगे। Motion poster में भी हमने देखा Ranbir Kapoor आज के युग के कपड़ों में, लेकिन पुराने युग के माहौल में हाथ में त्रिशूल लिए, उनका नाम भी शिवा है। इसके बाद अगर हम Aliya Bhatt के कैरेक्टर नेम पर नजर डालें तो उनका नाम है ईशा मिश्रा, और ईशा जो है वो दुर्गा माता को भी कहा जाता है। जुड़ रही है ना कड़ियां। Nagarjun के कैरेक्टर का नाम है अजय वशिष्ठ। अगर हम इनके सरनेम से कड़ियां जोड़े तो महर्षि वशिष्ठ का नाम आता है, जिन्हें ब्रह्मा के मानस पुत्र के रूप में भी जाना जाता है। प्रेजेंट में फिल्म में वो आर्किटेक्ट बने हैं, लेकिन शायद पुराने युग में उनका किरदार महर्षि वशिष्ठ के इर्द गिर्द रहा हो। इसी तरह से Mouni Roy का फिल्म में नाम है दमयंती सिंघानिया। दमयंती दरअसल पुराने युग में एक खूबसूरत राजकुमारी थी जिससे पास के राज्य के महाराजा नाला को प्यार हो गया था, वो भी बिना देखे। वो एक अलग कहानी है। जब दमयंती का स्वयंवर हुआ तो वहां देवताओं के बीच नाला भी पधारे थे और दमयंती ने उन्हें वरमाला पहना दी, जबकि उन्होंने महाराज नाला को कभी नहीं देखा था। ऐसा इसलिए था कि देवताओं की परछाई नहीं होती, लेकिन मानव की परछाई होती है, और महाराज नाला की परछाई देखकर ही दमयंती ने वरमाला पहना दिया। शाहरुख खान की रावण में भी एक इस तरह का सीन देखने को मिलता है। तो हो सकता है कि इस पौराणिक युग की दमयंती का कुछ कनेक्शन Mouni Roy के कैरेक्टर से भी हो। खैर, और ज्यादा जानकारी तो ट्रेलर आने पर ही मिल सकती है। Motion poster देखकर फिल्म की भव्यता का अंदाजा तो लग ही रहा है, और अगर इसे बनाने में इतने साल लग गए हैं then it means कि फिल्म में कुछ खास होने वाला है जो हमने इससे पहले नहीं देखा है। फिल्म मेगा बजट तो है ही, और अनुमानित है कि वीएफएक्स पर इस बजट का एक बड़ा पार्ट खर्च किया गया होगा। फिल्म में Ranbir Kapoor के अलावा Amitabh Bachchan, Alia Bhatt और Nagarjun मुख्य भूमिकाओं में होंगे। फिल्म Hindi, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ा में भी रिलीज होगी, और ये न केवल स्टैंडर्ड फॉर्मेट में रिलीज होगी बल्कि थ्री और आईमैक्स स्टैंडर्ड में भी रिलीज की जाएगी। तो दोस्तों, इंतजार कीजिए फिल्म के ट्रेलर आने का। फिल्म तो अगले साल सितंबर में रिलीज होगी। Have a nice day.